आज हम आपके लिए लेके आए बेसन ढोकला की रेसिपी, जिसे ढोकला बनाना नहीं आता वो भी बहुत ही आसानी से इस ढोकले को बना लेंगे, क्योंकि आज हमने इस ढोकले को बहुत ही सिंपल तरीके से बना के तैयार किया है। तो फिर देर किस बात की, बिना देरी करते हुए चलिए इस ढोकले की रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए हमने यहाँ पे लिया एक बड़ा वाला मिक्सी जार, जिसमें हम डाल देंगे एक से डेढ़ कप बेसन। बेसन को हमने पहले से ही छन्नी से छान लिया था ताकि इसमें कोई गुठलियाँ ना रहे, क्योंकि अगर बेसन में गुठलियाँ रहेंगे तो फिर ये जो है बेसन का ढोकला आपका अच्छे नहीं बनेंगे। इसीलिए जब भी आप ढोकला बनाए तो बेसन को छान लें ताकि आपका ढोकला अच्छे बने। अब यहाँ पे हम और आधा कप ले रहे हैं बेसन, देख सकते हैं। तो यहाँ पे हमने डेढ़ कप टोटल मिला के बेसन डाला। अब इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक। अब यहाँ पे हम डालेंगे एक से डेढ़ कप चीनी, जिससे ढोकले का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। अब हम यहाँ पे डाल रहे हैं थोड़ा सा हल्दी पाउडर, एक चुटकी भर। अब इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे दो हरी मिर्च, ताकि इसका टेस्ट बहुत अच्छा आए। अगर आप चाहे तो यहाँ पे एक पिंच अदरक भी डाल सकते हैं और आधा टुकड़ा नींबू का रस भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे हम डाल रहे हैं एक से दो चम्मच रिफाइंड। अब क्या करेंगे कि हम इसमें पानी डालेंगे। नींबू का रस अगर आप डालेंगे तो ये आपका बहुत ही चटपटा बनेगा। तो यहाँ पे हम डालेंगे एक कप भर के पानी। हमने यहाँ पे डेढ़ कप बेसन लिया था, तो डेढ़ कप बेसन के लिए हम यहाँ पे एक कप भर के पानी डालेंगे, क्योंकि बेटर हमें ना तो ज़्यादा गीला चाहिए और ना ही ज़्यादा गाढ़ा चाहिए। तो हमने यहाँ पे टोटल मिला के एक कप ही पानी डाला है। इसी में बेसन अच्छे से पीस जाएंगे। अब यहाँ पे इसका ढक्कन बंद करके हमें फाइन सा पेस्ट जैसा बना के तैयार करना है। तो ये जो बेसन का पेस्ट है हमारा बन के तैयार है, तो इसे हम एक बाउल में निकाल लेंगे, देख सकते हैं। अब यहाँ पे हम डाल रहे हैं एक पैकेट इनो पाउडर। अगर आपके पास इनो पाउडर नहीं है तब मीठा सोडा भी डाल सकते हैं। तो हमने यहाँ पे एक पैकेट पूरा भर के इनो पाउडर ले लिया है। अब इनो पाउडर डालने के बाद हमें एक बार अच्छे से मिला लेना है। ज़्यादा देर तक इसे नहीं मिलाना और ना ही ज़्यादा देर तक ऐसे ही छोड़ना है। तो देख सकते हैं इनो डालने के बाद हमारा बेटर जो है फूल के डबल हो गया है। तो ये अच्छे से फेंटा गया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको साइड कर देंगे। अब यहाँ पे हमने लिया है दो स्टील वाले गिलास, जिनको हमने पहले से ही तेल डाल के चिकना कर लिया है। तो हम इसी गिलास में बेटर को डाल देंगे। हम पर पूरा भर के बेटर नहीं डालेंगे, क्योंकि जब ये नाश्ता फूल जाएगा तब का गिलास भर जाएंगे। तो यहाँ पे हमें आधा से थोड़ा सा ज़्यादा बेटर डालना है, इससे ज़्यादा हमें नहीं डालना है। तो देख सकते हैं हमने यहाँ पे आधा से थोड़ा सा ज़्यादा बेटर डाल दिया है। अब यहाँ पे हमने एक पतीले में पहले से ही पानी को गर्म करके रखा था, जिसके अंदर हमने एक प्लेट डाल दिया है। अब उसके ऊपर हम गिलास को रख देंगे, दोनों गिलास को। और रखने के बाद क्या करेंगे कि इसका ढक्कन हम बंद कर देंगे और हम फ्लेम यहाँ पे लो टू मीडियम कर देंगे और ढक के हमें बारह से पंद्रह मिनट के लिए पकाना है, ताकि ये अच्छे से अंदर तक पक जाए। तो यहाँ से यहाँ बारह से पंद्रह मिनट हो गए, तो इसका ढक्कन हटा के हम चेक करेंगे चाकू डाल के।
तो यहाँ पे देख सकते हैं हमने चाकू डाल दिया। अब चाकू निकाल के देखेंगे तो हमारा चाकू जो है एकदम चिकना निकल रहा है, इसमें नहीं चिपक रहा है, इसका मतलब हमारा ढोकला बन के तैयार है। तो अब इसे हम ठंडा कर लेते हैं और ठंडा करने के बाद हम क्या करेंगे कि किनारे से हम पहले चाकू की सहायता से छुड़ा लेंगे ताकि ये आराम से निकल जाए। इसे आप ठंडा होने के बाद ही निकालें, तभी ये अच्छे से निकलेंगे, नहीं तो फिर टूटने का डर रहेगा। तो देख सकते हैं कितने अच्छे से एकदम निकल गए हैं और ये कितने सॉफ्ट मुलायम एकदम बन के तैयार है। तो इसी तरह से हम दूसरे गिलास से भी निकाल लेंगे। निकालने में बहुत आसानी है, बस थोड़ा सा ठंडा कर लेना है। ये जो ढोकला है बहुत ही आसान तरीके से हमने बनाया, बस बनाने में कोई दिक्कत नहीं है। इसके लिए ना तो कोई आपको ढोकला वाला फ्रेम चाहिए ना ही कुछ। तो अब क्या करेंगे कि ठंडा जाने के बाद हमें गोल गोल पीस में काट लेंगे ढोकले को। देख सकते कितने नरम और मुलायम बन के तैयार हुआ, कितने जालीदार है। तो यहाँ पे और एक ढोकला उसे भी हम काट लेते हैं अच्छे से। तो देख सकते हैं हमारा जो ढोकला एकदम बन के तैयार है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें तड़का लगाएंगे। तो यहाँ पे हम एक सर्विंग प्लेट में पहले सर्व कर लेते हैं। अब हम इसके लिए तड़का तैयार करेंगे। तो हमने गैस पर देख सकते हैं एक तड़का पैन चढ़ाया है, जिसके गर्म होते ही हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच भर के तेल। और जैसे ही हमारा तेल गर्म हो जाएगा तो इसमें हम राई डाल देंगे आधा चम्मच। और जैसे ही राई तड़कने लगेगा तो इसमें हम डाल देंगे हरी मिर्च। हरी मिर्च को हमने बीच से चीरा लगा के रखा है। अगर आपके पास कड़ी पत्ता है तो वो भी डाल सकते हैं, क्योंकि मेरे पास था नहीं तो मैंने नहीं डाला है। तो यहाँ पे हम हरी मिर्च डाल दिए और जैसे ही हरी मिर्च हमारा थोड़ा सा रोस्ट हो जाएगा तो हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी। हम पानी ज़्यादा नहीं डालेंगे, बस तीन चार चम्मच पानी डालेंगे। तो यहाँ पे हमने तीन चार चम्मच पानी डाल दिया है। अब इसमें हम क्या करें, एक नींबू निचोड़ के डाल देंगे, जिससे ये और भी चटपटा हो जाएगा। क्योंकि बेसन में हमने नींबू का रस नहीं डाला तो यहाँ पे हमने आधा चम्मच चीनी डाल दिया और स्वाद के अनुसार नमक। अब हम क्या करेंगे कि तड़का का पानी जो हमने तैयार किया इसमें एक एक चम्मच करके थोड़ा थोड़ा करके डालते जाएंगे, जिससे ढोकला का टेस्ट और भी बढ़ जाएगा, ये चटपटा लगेगा खाने में। तो देख सकते हैं हम यहाँ पे थोड़ा थोड़ा पानी डाल देंगे, हम सारा पानी नहीं डालेंगे अभी, बस थोड़ा थोड़ा करके ही डालेंगे। ये जो ढोकला है बनाना बहुत आसान है, इसे कोई भी हम बहुत ही आसानी के साथ बना के तैयार कर सकता है। इससे आसान तरीका आपको नहीं मिलेगा ढोकला बनाने के लिए। तो इस रेसिपी को एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिए। वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर मिलते हैं और एक नए वीडियो के साथ।